हम बात करने वाले हैं Amazon A to Z guarantee के बारे में। आखिर ये amazon में a to z guarantee होता क्या है? तो जैसे कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि amazon में दो प्रकार के product बिकते हैं, जिसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है। पहला होता है fulfilled बाय amazon product और दूसरा होता है seller fulfilled. Seller fulfilled product मतलब जो कि third party seller Amazon market place में आकर बेचते हैं। इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आपको ऊपर आई बटन के लिंक और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप जाकर वहां पर वीडियो देख सकते हैं। अभी बात करते हैं कि जो Amazon A to Z guarantee होता है, इसमें काम क्या आता है और ये क्या काम करता है। तो जैसा कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं कि Amazon A to Z guarantee जो है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। किसके रिगार्डिंग? जो हम आइटम परचेज करते हैं थर्ड पार्टी seller से, Amazon डॉट इन में थर्ड पार्टी seller से कोई सामान परचेज करते हैं तो उसके रिगार्डिंग प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। बोलने का मतलब ये है कि कभी अगर आपका seller, अगर आपका product डैमेज निकल गया या आपका product मिलने में डिले हो रहा है या फिर आपका refund नहीं मिल रहा है, सो ऐसे कंडीशन में अगर seller बहुत आनाकानी कर रहा है तो उसके ऊपर हम a to z claim जो है वो कर सकते हैं। आगे इसके बारे में जानकारी लेते हैं कि क्या-क्या रिक्वायरमेंट है a to z guarantee में। तो सबसे पहले जो भी आप product परचेज़ करेंगे वो product जो है वो Amazon dot in market place से आपको परचेज़ करना है, यानी कि उसकी वेबसाइट या ऐप से आपको परचेज़ करना है amazon के। उसके बाद अगर आपको product मिलने में डिले है तो सबसे पहले आपको एस्टिमेटेड डिलीवरी डेट जो मिला होता है उस पर आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। और अगर आपको एस्टिमेटेड डिलीवरी डेट से लेट product मिल रहा है तो आप a to z guarantee में जो है वो claim कर सकते हैं। इसी के अलावा अगर आप देख सकते हैं कोई भी product या आइटम आपका क्या हो रहा है, डैमेज मिल रहा है या डिफेक्टिव है, या तो उसमें जो मटेरियल है वो डिफरेंट है, और अगर आपको उसमें refund जो है वो प्रोसेस किया गया है और आपका जो return तो हो चुका है लेकिन अगर आपको refund नहीं मिला है, ऐसे कंडीशन में भी आप सबसे पहले तो कांटेक्ट करेंगे seller को। अगर चौदह दिन के अंदर ही ये आपके केस को seller सॉल्व नहीं करता तो आप a to z guarantee का जो claim है वो कर सकते हैं seller के ऊपर। तो amazon जो है वो seller के ऊपर जो है वो एक्शन लेगा। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपका amazon बिजनेस ऑर्डर है, अगर आपको डैमेज, डिफेक्टिव और रॉन्ग आइटम मिला है, सो आपको सात दिन के अंदर यानी कि एक हफ्ते के अंदर उस आइटम की रिसिप्ट के साथ seller को कांटेक्ट करना है अगर वो return प्रोसेस आप कराना चाहते हैं। अगर ऐसा नहीं करता तो आप a to z claim कर सकते हैं। और उसके अलावा अगर अब यहाँ पर amazon दूसरा चीज़ ये बोलता है कि आपको सबसे पहले seller से कांटेक्ट करना होगा और उनके रिस्पॉन्स का कम से कम दो दिन जो है वेट करना होगा अगर आप जो है वो refund के लिए एलिजिबल है तो। आप देख सकते हैं you are limited to life time maximum of 75 डेज़ में refund आपका जो है वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं। और ये बहुत सारे प्रोसेसेस हैं, अगर इसमें से प्रोसेस seller फॉलो नहीं करता तो आप उनके ऊपर a to z claim जो है वो कर सकते हैं। इसके अलावा किन किन चीज़ों पे a to z claim जो है या a to z guarantee जो है वो फॉलो नहीं होती, तो जो डिजिटल मर्चेंडाइज है उनके ऊपर, और ऐसे पेमेंट जिसको आपने क्रेडिट कार्ड से किया है, है ना, जहाँ पे जो बैंक है वो आपका जो चार्ज बैक है वो इशू करता है, तो ऐसे में आपका a to z guarantee काम नहीं करता।
सो, इस तरह से जो a to z guarantee होती है वो आपको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है आपके seller के रिगार्डिंग। अगर आपने थर्ड पार्टी कोई भी product परचेस किया है और उसमें कुछ भी आनाकानी किया जाता है seller के द्वारा, तो आप उस पर a to z claim जो है ठोक सकते हैं। इससे amazon क्या एक्शन लेता है, amazon उस पर्टिकुलर seller को बैन भी कर देता है, वो amazon मार्केट प्लेस में अपना सामान बेच भी नहीं सकता। तो अगर कोई seller आपके साथ फ्रॉड करता है, कुछ भी करता है, तो आप amazon से कस्टमर केयर से कांटेक्ट करके a to z claim कर सकते हैं, या फिर your orders में जाकर भी आप a to z claim कर सकते हैं। सो इस तरह से a to z guarantee बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ होता है। सो बेफिक्र होकर आप seller fulfilled product भी amazon से परचेस कर सकते हैं। बट मेरी एडवाइस यह रहेगी कि मैक्सिमम कोशिश करें कि सेम product है, एक product अगर आपको Amazon fulfilled मिल रहा है सो आप Amazon fulfilled product लेने की कोशिश करें। तो आज की वीडियो यहीं तक थी। मैं avinash mahobia आप सभी से लेना चाहूँगा विदा। Jai Hind, Vande Matram.